मद्यप्रदेश में नौ तपा के साथवे दिन यानि कि आज शुक्रवार को सूरज के तेवर कुछ कम हुए हाला कि मौसम विग्यान प्रकाश डोले ने बताये कि पिछले 24 गंटे में प्रदेश मदिक्तम तापमान सीधी में 48.2 डिगरी और खजरों में 47 डिगरी दर्च किया गया इन दोनों जिलों में तीवर लू रिकॉर्ड की गई है जम्मू में एक पश्मी विख्षोग बना हुआ है साथ ही उत्तर प्रदेश में एक उपरी हवा का चक्रवात है इन सबके कारण अकले 24 गंटे में ग्वालिय चम्मल संभा के कुछ जिलों में हलकी बारिश देखी जा सकती है उत्तर पूर्वी उत्तर पश्मी जिलों में लू का प्रभाव बना रहेगा 30 मई को एक दिन पहले ही मानसून ने केरल में दस्तक दे दी है अगर ऐसा ही क्रम जारी रहा तो 14-15 जून के एक दो दिन पहले ही प्रदेश्वे मानसून आ सकता है शुक्रवार को ग्वालिय निवारी समेथ 18 जिलों में लू का यलो अलड़ जारी किया गया है देख सकते हैं पिछले 24 गंटे में सरवाधी अधिक्तम तापमान सीधी में दर्श किया गया 48.2 डिग्री सेल्सियस तथा खजुराओं में 47.0 डिग्री सेल्सियस तापमान दर्श किया गया यह दोनों जीले जो ऐसे हैं कि जहां पर जो है तीवरलू रेकॉड की गई है तथा 10 जीले और है जहां पर जो है ईट वयो कंडिशन्स दर्श की गई पिछले 24 गंटे में और तीन जगा पे वाम नाइट्स दर्श की गई है अभी जिसे आने वाले 24 गंटे में आप देख सकते हैं कि उपर में पस्चिम विक्षोप जम्मू की तरफ बना हुआ है उसके साथ ही उत्तरप्रदेश में एक उपरी हवा का चक्रवात है वहां पे उस प्रिटिकुलर उपरी हवा की चक्रवात से जो है एक ट्रफ लाइन हुई है जो कि बिहार से होते हुए पस्चिम बंगाल जोती है सिकीम के तरफ जा रही है तो इन सब की चलते जो है अभी पुर्वान उमान जो हमारा हमारे मौसम के दर बोपाल ने जारी किया है कि वालियर चंबल संभा के कुछ जीले है जहां पे हलकी वर्षा मिन्स देख जा सकते है अन्योग चोविस घंटे में और अनुपूर डिंडोरी में जो है आइसोलेटिट फॉरम मैं देखा जा सकता है तो और बाकी जो जिल्ले है प्रमोख बात है कि उत्तर पुर्वी और उत्तर पस्च्चिमी जो है वहां पर जो है जो है मिन्स लू का असर बना रहे और बाकि उत्तर प्रश्चमी और दक्षिन पुर्वी जिल्ले और सेंटर पार्ट्स ऑफ मध्यप्रदिश जो है वहां पर तापमानों में हलकी कमी देखी जा सकती है एक दो डिग्री तापमान जो है वो कम मेंस हो सकते है तो अभी थोड़ी दक्षिनी भाग जो है मध्यप्